आज इस राश्री ये ओबीसी सम्मेलन में जो एक तस्वीर लगी है मैं अपनी बात बहां से शुरू करूँगा और एक ही विश्य पर अपनी बात रखूँगा ये दुनिया एक बगीचे की तरह है और इस बगीचे को सम्हालने सवारने और बचाए रखने के लिए हर दौर में माली की जरुवत होती है वो काटों को बेतर्तीब जाडियों को सहेज करके इसे खुबसूरत बनाते हैं रहने लायक बनाते हैं इस देश में भी एक माली ऐसा हुआ जिसे आम आवाम ने महात्मा का खिताब दिया मगर उसे विस्रा दिया गया मैं उस माली से महात्मा बने शक्स की एक सबसे तेज जलती हुई मशाल से अपनी बात यहां पर इस सबागार में रखना चाहता हूँ और वो मुशाल से शक्षा की उन्नेस अक्टूबर 1882 का दिन था हंटर कमीशन के सामने इस देश की कमीरा जादी के लोगों की सिक्षा और किसानी की बात को रखने के लिए जो तिबाफूले अपने ही बात रखते हुए एक कोटेशन देते हैं और वो यह कहते हैं कि इस देश में हुआ यह है कि थोड़े से लोगों ने जिनोंने न कभी जीवन में नहर बनाया नबाद बनाई उन्होंने पानी रोक लिया है और इस देश की बहुत बड़ी आबादी तक उस पानी को पहुँचने नहीं दिया मवस बहुत बड़ी आबादी की तरफ से आपके सामनी के कहने आया हूँ कि सिक्षाओ एक साथ इस पूरे कमेरा जाति की बहुसंकय कावाम की मुक्ती का रास्ता है किसानों की मुक्ती का रास्ता है वो महत्मा फूले जिनोंने इस देश को तर्ग बुद्धिवात से लड़ने के लिए एक अस्त्र दिया जो ग्यान के सत्ता प्रतिश्ठानों के बीच जने खोद स्कूल से बेदखल करना पड़ा उनके पिता ने बेदखल के लेकिन फ्रांसी सी क्रांटी अमेरिकी क्रांट से होते हुए अपने घुलाम गेरी संघर्ष करने वाले ओन अमेरिकी क्रांटी के योद्धाओं को समर्पित की और उनसे अपील की कि इस देश के मुक्ति तब होगी जब हम घुलामी से मुक्त होंगी और वहां उन्होंने ये बात समझाई कि इस देश में जैसे जूते बनाना मोची का धर्म नहीं धंदा है लकडी के ओजार बनाना एक कुमार का धर्म नहीं धंदा है वैसे ही इस देश में ब्राम्हर का पुजारी बनना और अवैद रूप से दान दक्षना पर कबजा करना उसका धर नहीं धन्दा है ये बेबाकी उस शुक्त की थी और उससे वो ताकत लेकर कि इस देश की आधी आबादी को अच्छादित करने वाले अन्न पिछडे विर्ग को जो पहचान मिली मंदल कमीशन के रूप में एक मुकम्मल पहचान मिली वर्ग की उस पहचान की और से जो सबसे एहन सवाल है जिसमें से एक है जो दिलिब जी ने कहा जाती जंगरना मैं उसमें से एक महत्पूर सवाल सिक्षा की बात करूँगा और सिक्षा की बात इसलिए क्योंकि उस आधी आबादी के साथ जो सबसे बड़ा संकट है इस देश के अन्य पिछले वर्ग के साथ जो फिलाल मुझे लग रहा है सबसे बड़ा संकट है वो ये कि वो अपनी सांस्कृतिक जड़ों से उस हद तक नहीं जुड़ा है जतना उसे जोड़ना चाहिए था वरना जोतिबा फूले सावत्तरी बाई फूले से ले करके एवी रामसामी नाइकर पिरियार शुदयाल सिंग चोरसिया चल्देगा परसाथ जग्यासू पिरियार नलई सिंग यादो रामसुरू वर्मा जग्देव परसाथ कुश्वाहा अब्दुलकयू मंसारी और आसिल विहारी की तस्वीरें उनकी किताबें उनका संगर्श इस देश के अन पिछड़वर्द के घर की किताबों के दौब में होता और वो इस लेने हुआ क्योंकि हमने सिक्षा की एमेट में समझी और अब इस समदेश में ये हो रहा है कि आपका हक आप से चीना जा रहा है और उसमें सबसे पहला है जो चीना जा रहा है चोतरफा हमलों का दौर है उसमें जो सबसे खतरनाक हमला है जिसका असर बहुत दूर तक होना है वो है आपके बच्चों के हाथ से सिक्षा चीनी जा लिए पहले वो स्कूल और विश्विद्याले जो पब्लिक फंडिड हुआ करते थे उन पब्लिक फंडिड एजूकेसिल सिस्टम में 1950 में जब भारत बना तो एक मुकमल मुल्क बना था यानि जो हाश्ये पर जीसे धकेला गया उसे वो मुक्धारा में लाना है तो किसी की जेब में कितना पैसा है इससे नहीं तेह होगा कि उससे तालीम कैसे मिलेगी इसलिए राजी के जिम्मेदारी थी कि वो बहतर स्कूल बनाए वो बहतर विश्विद्याले बनाए और 90 तक वो काम धीरे धीरे हुआ लेकि 90 के बाद जब विश्विद्याले वे पहली बार बहुजन तके के लोग आने लगे उसमें एक साथ पैरलल एक तरफ नियो लिबरल पॉलिसीज आ रही है और दूसरे तरफ विश्विद्याले वे आरक्षण के बाद पहली बार लोग जब आए उन विश्विद्याले को ही बरबाद करने की कोशिश शुरू हो गए उस कोशिश में सब गुनेगार है और अभी वो कभी नॉट अवेलेबल, नॉट फॉंट सुटेबल तो कभी उनके लोग जब पीचडी में इंट्रिव्य देने जाते हैं वहाँ एद्मिशन नहीं, उनके मनवाफिक रिसर्च नहीं करने दिया और वो खेल 2021 तक चलता है कि जेनियू जैसे देश के सबसे प्रतिष्टित संस्तान में रिजर्व केटिगरी के लोगों को 30 नंबर के वाईवा में एक नंबर दिया जाता है इसलिए उसका मुकमल दस्तावेज उन्होंने बनाया नई सिक्षानेतरी पहले वो विश्वद्यालियों के ऊपर हमला करते रहे जश्ट जश्ट मिलट वो यह कहते रहे कि इन विश्वद्यालियों को बदनाम करेंगे और आब उन्होंने नई सिक्षानीत के जड़िए किया क्या है उस पूरे सिक्षानीत के ड्राफ में एक भी शक्त आरक्षन नहीं है और वो सारी सिक्षा को प्राइटाइज करना चाह रहे है इसलिए मुझे लगता है कि अन पिछले वर्ग के साथ अगर हम सिक्षत करने और वो भी मल्टिपल लेयर से सिक्षा की फिर कभी उस पे बात होगी चुकि मंच की सीमा बहुत थोड़ी सी है जाते लाते बस यही कि इस पूरे मुहीम को सिक्षा के साथ रोजगार से जोड़ करके नए रूप में अगर सामाजी नया की लड़ाई को हम परिभाशित कर पाए जो सिक्षा और स्वास्त और रोजगार की लड़ाई तब मुझे लगता है बहतर होगा और एक सुझाओ कि अगर राश्त्री ओबी सी सम्मेलन है तो पसमांदा आवाजों को भी हमें इसमें शामिल रखना चाहिए ओबी सी की तमाम जातियों को जोड़ना चाहिए और मुकमल रूप से बड़ी लड़ाई लड़नी चाहिए उम्मीद है कि हम बहतर लड़ाई लड़ेंगे पढ़ाई करेंगे और आने वाले कल में कुछ बजा पाएंगे जो विरासत में हमें विलाएंगे बहुता है